Hello everyone, welcome to Aparna's kitchen. मैं हूं अपर्णा। आज मैं लाई हूं ब्रेड का बहुत ही टेस्टी नाश्ता। फ्रेंड्स, ब्रेड और टकाटक या फिर कुरकुरे से आप बहुत ही टेस्टी नाश्ता बना सकते हैं। सुबह खाइए या फिर आप इसे शाम को खा सकते हैं। बच्चों का तो ये फेवरेट है। तो फ्रेंड्स, चलिए इस नए नाश्ते की रेसिपी को ट्राई करते हैं। और अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इस चटपटे से नाश्ते को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये ब्रेड के स्लाइसेस ले लिए हैं। तो यहाँ पे मैंने वाइट ब्रेड ली है और इन्हें मैंने इस तरह से पेयर में लिया है। तो पेयर में क्यों लेना है वो आपको मैं आगे बता दूँगी, आपको आगे पता चल जाएगा। और अभी मैंने लिया है यहाँ पे ये पैकेट, तो ये टकाटक है, इसके अंदर कुरकुरे जैसे ही निकलते हैं पीसेस। तो आप टकाटक ले लीजिए या फिर आप कुरकुरे ले सकते हैं। तो अब यहाँ पे हम जो ये ब्रेड के स्लाइसेस हैं इन्हें इस तरह से कटोरी से कट कर लेंगे। तो आप इस तरह से ग्लास से भी कट कर सकते हैं। तो या इस तरह से इसके गोल पीसेस निकाल लेने हैं। और इसी तरह से मैं सारे जो ब्रेड के स्लाइसेस हैं उन्हें कट कर लूँगी। आप चाहें तो आप इनकी किनारियों को कट किए बिना भी बना सकते हैं। ये नाश्ता बहुत ही अच्छा बनता है वैसे भी। तो इस तरह से हम इसके किनारे हैं उनको निकाल देते हैं। इस तरह से पीस तैयार कर लेंगे। और देखिए यहाँ पे जो ब्रेड के किनारे हैं ये मैं अलग रख दूँगी। और यहाँ पे हमारे जो ये ब्रेड के स्लाइसेस हैं तैयार हैं। तो देखिए यहाँ पे जो ब्रेड के किनारे हैं इन्हें आप फेंकिएगा नहीं, इनसे आप ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं। और कैसे बनाएंगे उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप चेक कर लेना। तो देखिए यहाँ पे मैं जो कुरकुरे का पैकेट है ये खोल लेती हूँ। तो कुरकुरे या फिर टकाटक कुछ भी कह लीजिए, ये होते कुरकुरे जैसे ही हैं। देखिए तो यहाँ पे मैंने दो पैकेट्स लिए हैं, तो दोनों को इस तरह से खोल लेते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पे इसकी जो रेसिपी बनती है बस आप खाते रह जाएंगे, इस तरह से बनती है, बहुत ही चटपटी मसालेदार। तो देखिए दोनों पैकेट्स को हमने खोल लिया है। अब यहाँ पे हम इसे डाल देंगे एक मिक्सी के जार में, क्योंकि हमें इसे चर्न करना है। तो इसे बहुत ज़्यादा पाउडर नहीं बनाना है, इसे थोड़ा सा क्रश करना है, इसलिए मतलब मिक्सी में पीस लेना है। बस एक दो बार मिक्सी चलाइएगा बस। तो देखिए हमारा जो कुरकुरे का मिक्सचर है बनके तैयार है। तो इस तरह से थोड़ा सा दरदरा होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पाउडर नहीं करना है। तो इसलिए मिक्सी को रुक रुक के चलाना है। तो ये दो बार में ये बहुत अच्छे से पिस जाता है। देखिए इस तरह से इसका दरदरा सा पाउडर बन गया है। अब यहाँ पे हमने लिए हैं ये तीन इस तरह से बॉयल आलू, और अब यहाँ पे हम इन्हें मैश कर लेंगे। तो इसे इस तरह से फॉक से इसको तोड़ लेते हैं।
तो आप चाहें तो आप यहाँ पे पोटैटो मैशर का भी यूज कर सकते हैं। इस तरह से इसको तोड़ लेना है। और मेरे आलू थोड़े से ठंडे हो चुके हैं। आप ये काम जब आलू गर्म हो तभी कर लीजिएगा, क्योंकि गर्म आलू बहुत अच्छे से मैश हो जाते हैं। और अब हम इसमें मिक्स करेंगे थोड़ा सा जीरा, साथ ही मिक्स करेंगे यहाँ पे थोड़ा सा जीरा पाउडर। मसाले आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे मिक्स कर देंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। अगर आपको चटपटा ज़्यादा पसंद है तो आप यहाँ पे चिली फ्लेक्स का यूज़ करें। और अगर आप तीखा कम खाते हैं तो आप यहाँ चिली फ्लेक्स की जगह काली मिर्च का पाउडर भी मिक्स कर सकते हैं। और साथ ही मैंने मिक्स किया है थोड़ा सा चिली पाउडर। तो अब यहाँ पे धनिया मिक्स कर देंगे। और साथ ही मैंने दो इस तरह से ग्रीन चिली कट की हैं, इनको भी मिक्स कर देते हैं, क्योंकि मेरी जो स्टफिंग है बहुत ही ज़्यादा चटपटी बनेगी। और अब हम इसमें मिक्स करेंगे नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें इसमें। और अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा चाट मसाला। तो चाट मसाले में देखिए इस तरह से थोड़े से गुठलियाँ सी बन जाती हैं, तो इन्हें इस तरह से तोड़ के डाल देंगे। और अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो यहाँ पे अमचूर पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। और आप यहाँ पे नींबू का जूस भी डाल सकते हैं, आधा छोटा चम्मच। तो तीनों में से कोई एक चीज़ आपको यूज करनी है। तो देखिए अब इसका इस तरह से मिक्स कर लेना है। और हमारी जो स्टफिंग है ये देखिए इस तरह से तैयार हो गई है। अब हमारे जो ब्रेड के स्लाइसेस हैं इन पे हम लगाएंगे ग्रीन चटनी। धनिया पुदीना की ग्रीन चटनी होती है, वही वाली चटनी की वीडियो मैं आपसे ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ, बहुत सारी वीडियो, तो उन सब का लिंक मैं दे दूँगी, आप देख लीजिएगा। तो यहाँ पे लगा देंगे चटनी और दूसरे स्लाइस पे हम स्टफिंग इस तरह से लगा देते हैं। तो जैसी स्टफिंग आपको पसंद है, ज़्यादा या कम, तो उस तरह से आप इस पर लगा सकते हैं। अब देखिए दूसरा जो पीस है हमारा चटनी वाला, उसे हम इसके ऊपर इस तरह से रख देंगे, अच्छे से चिपका देंगे। और देखिए एक पीस हमारा रेडी हो गया है। फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल को भी प्रेस कीजिए। आपको मेरे चैनल पे बहुत ही यूनिक सी रेसिपी मिलेंगी। तो वीडियो देखिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अब चलिए इनको सेकते हैं। अब यहाँ पे मैंने लिया है एक तवा, तवे को गरम कर लिया है, नॉन स्टिक तवा का यूज़ किया है मैंने। और अब इस पे लगा देंगे थोड़ा सा घी, आप बटर भी लगा सकते हैं, तो जो भी पसंद है आपको वो आप इस पे लगा लीजिए। अब हम रख देंगे हमारे तैयार किए हुए ब्रेड के पीसेस। तो अब हम इन्हें सेक लेते हैं लो टू मीडियम हीट पे। तो इस तरह से हम इसे सेक लेंगे। और कम घी कम तेल का हमारा ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। फ्रेंड्स आप इस नाश्ते को रिफाइंड ऑयल से भी सेक सकते हैं। तो देखिए अब इन्हें मैंने एक तरफ थोड़ा सा सेक लिया है। अब इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा सा घी और डाल देते हैं ताकि दोनों साइड अच्छे से क्रिस्प हो जाएं। तो जब ये क्रिस्प होते हैं तभी बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में।
तो देखिए हम इन्हें अब पलट देते हैं और देखिए कलर कितना प्यारा आ चुका है, गोल्डन क्रिस्प हो गए हैं एक तरफ। तो दूसरी साइड भी हम इन्हें इसी तरह से सेक लेते हैं। तो हम यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा घी या बटर, जो भी आप यूज़ करें। तो थोड़ा सा और यहाँ पे डाल दीजिए ताकि अच्छे से क्रिस्प हो जाएं। तो देखिए हमने इसे सेक लिया है बहुत अच्छे से, दोनों साइड ये अच्छे से क्रिस्प हो चुके हैं। तो अब हम इन्हें हटा लेते हैं गैस से। देखिए दोनों साइड अच्छे से कुरकुरे हो गए हैं। फ्रेंड्स, हमारा नाश्ता अभी तैयार नहीं हुआ है, इसमें एक स्टेप अभी और बाकी है। तो चलिए उस स्टेप को देख लेते हैं। तो देखिए अब हम यहाँ पे लगाएंगे ये केचप लगा सकते हैं आप, या फिर इस तरह से इमली की खट्टी मीठी चटनी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये वाला स्टेप बहुत ज़रूरी है। तो अब हम इसके साइड्स में ये लगा देंगे चटनी, या आप केचप भी लगा सकते हैं, टमाटो सॉस भी लगा सकते हैं, जो भी आपके पास है वो आप यहाँ पे यूज़ करिए। तो इस तरह से इसे अच्छे से लगा देंगे। और इसके बिना तो ये जो नाश्ता है चटपटा नहीं लगता है, बट जब इस तरह से आप बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। और अब हम इसको इस तरह से कोट कर देंगे हमारे कुरकुरे का जो मिक्सचर है उसमें। तो इस तरह से अच्छे से कोट कीजिएगा ताकि इसमें खट्टा मीठा चटपटा सारे फ्लेवर आ सके। तो इस तरह से देखिए मैंने इसे कोट कर दिया है। अब हम इसे रख देंगे एक प्लेट में और इसी तरह से हम दूसरा भी बना लेते हैं। तो दूसरे को देखिए मैंने चटनी को इस तरह से कटोरी में रख लिया है। अब इस तरह से अच्छे से इसमें डिप करते बन रहा है। तो इसके किनारों को ही डिप करना है। तो देखिए अब हम यहाँ पे इसमें से जो कुरकुरे का मिक्सचर है उसमें इस तरह से कोट कर देंगे और हमारा बहुत ही टेस्टी चटपटा नाश्ता बनके तैयार है। देखिए इस तरह से आप इस नाश्ते को सुबह खा सकते हैं चाय के साथ, या फिर आप इसे शाम को जब छोटी-छोटी भूख लगती है तब आप खा सकते हैं। बच्चों को तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है और देखिए बच्चों को क्या, ये सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो अब देखिए इसे कट करके देखते हैं। तो देखिए ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से बहुत ही ज़्यादा चटपटा स्टफिंग के साथ हमारा बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनके तैयार है। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में बताइए आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। फ्रेंड्स, आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.